नमस्कार दोस्तों, मेरे palm reading चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आइए आज 22 वर्ष के पुरुष के पाम का आंसर करेंगे, इनके सवालों का जवाब करेंगे। तो सर्वप्रथम इनके सवालों को सुनेंगे, फिर एक एक करके इनके सवालों का उत्तर करेंगे। उससे पहले अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर दे ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। इनका क्वेश्चन इस प्रकार है, सरकारी नौकरी के लिए प्रयासरत हैं, यूपीएससी के विषय में इनको जानना है और आगे की ज़िंदगी कैसी रहेगी, ज़िंदगी में क्या अच्छे खराब योग हैं, उस सारे विषय पे इनको जानकारी चाहिए। तो मैं आपको सारी जानकारी दूंगा आपके हथेली के माध्यम से। वीडियो को पूरा देखें। और पहली चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा कि वीडियो काफ़ी खास, क्योंकि इस हथेली पर जो योग है ना, ये बहुत बढ़िया योग है। ऐसे लोग ईश्वर से लिखवा के लाते हैं सरकारी नौकरी, इसमें तो कोई संदेह नहीं है। अब कहने का तात्पर्य है कि जीवन मस्ती में बीतना। अब कुछ लोग का यहाँ पर क्वेश्चन हो सकता है कि मेरी भी हथेली ऐसी है लेकिन मैंने सरकारी नौकरी नहीं की तो मैं कहाँ लिखवा के लाया हूँ। तो सरकारी नौकरी में क्या होता है, आपका जीवन सुकून से कटता है, टेंशन नहीं रहता नौकरी के रिगार्डिंग, चीज़ें बहुत स्मूथली होती हैं लाइफ पर। तो वो तो किसी भी तरह से हो सकती है ना, हो सकता है आपका व्यापार अच्छा चलता रहे और कंटिन्यू बेसिस पे चल ही रहा हो, उन्नति ही कर रहे हो, जीवन ऐसे भी मस्ती में निकल गया। तो ऐसे योग होंगे ना तो आपकी ज़िंदगी अच्छी बीतेगी। आप डिपेंड करता है आप क्या कर रहे हैं, क्या करना चाह रहे हैं, वो आपके ऊपर निर्भर करता है। तो इनका क्वेश्चन सरकारी नौकरी के रिलेटेड था, इसलिए मैंने ये चीज़ें बताई। और ये कन्फर्म है कि बहुत से ऐसे लोग हैं जो सरकारी नौकरी के लिए प्रयासरत होंगे, अगर उनकी हथेली पर ऐसे योग मौजूद होंगे तो एकदम निसंदेह आपकी नौकरी होगी। रखा हुआ है आपकी नौकरी, रखी हुई है, ये समझ लो आप, पूरी तरह से ये समझ लो कि आपकी नौकरी रखी हुई है। तो वीडियो को पूरा देखें, बहुत सी जानकारी आपको मिलेगी जो आपको बहुत कुछ सिखाएगी। तो अब ऐसे भी क्या योग थे जो मैं इतना खुश हो गया, जिसको रहने हेतु मैंने ये चीज़ कह दिया, ऐसी भी क्या स्थिति बनी हुई थी हथेली पर, दिखाता हूं मैं आपको। ये इनका दूसरा क्लियर पिक है। अब जितना ये क्लियर दे पाए उस हिसाब से क्लियर ही है। स्टूडेंट है अभी, बहुत अच्छा फ़ोन तो इन लोगों के पास नहीं ही होगा, लेकिन फिर भी इन्होंने बहुत ही अच्छा पिक दिया है हमें। ये देखिए इनके हथेली पर strong fate line, strong fate line सुई की तरह पतली और ज़बरदस्त। तो पहली चीज़ तो यही होगी, ये भी सिर्फ आपके हथेली पे मौजूद होना तो गवर्नमेंट जॉब कोई बड़ी बात नहीं है। उसके बाद स्ट्रांग बुद्ध रेखा, ये नॉर्मल तो है ही नहीं, ये रेखा नॉर्मल है ही नहीं, स्ट्रांग सूर्य रेखा हथेली पर डेवलप्ड। और ये फिश नहीं है, इसका मैं क्लियर कर देता हूँ। ये सूर्य रेखा का एक लाइन यहाँ गई, फिर यहाँ से निकल गई, और यहाँ पैतृक संपत्ति का एक लाइन था और बस इस साइड से कुछ लाइन से ऐसे बन गए। तो ये फिश प्रॉपरली नहीं हुई, तो इसको फिश ना समझे क्योंकि यहाँ पर से ये बीच से ब्रेक है, तो इसलिए ये फिश नहीं है। तो ये हो गई दूसरी लाइन सूर्य रेखा की। तो सूर्य रेखा प्रबल हथेली पे मौजूद, तो ये तो हो गई, यही तीन अवस्था थी जो थी जो इंसान को तरक्की दिलाई देती है। और बचपन से इनके प्रोग्रेस लाइन बने हुए थे। अब आप बोलोगे बचपन में इसने क्या तरक्की कर ली, तो मैंने इनको फ़ोन पे कहा कि आपके जन्म के बाद आपके पिताजी राइज किए थे क्या? इन्होंने कहा जी हाँ, उनके पास कुछ भी नहीं था और मेरे बाद ही हुआ है उनके पास सब कुछ। तो बस वही चीज़ है, आप जिस पर डिपेंडेंट रहेंगे, आपके बच्चों की हथेली पे दिखानी मायने रखती है, क्योंकि अगर उनके हथेली पर अच्छे योग हुए ना तो वो आपको ही फ़ायदा करेगा और किसी को नहीं। लॉजिकल तरीके से चीज़ों को समझा दूं, समझा देता हूँ। देखिए होता क्या है ना कि मान लो आपके बच्चे के जीवन पर लिखा होगा बहुत सुख ऐसो आराम पाएगा, और आपके हथेली पर वो योग नहीं है, और आपके बच्चे के हथेली पर वो योग है, वो बचपन से ही सक्रिय है, तो कहीं ना कहीं जिस पर वो डिपेंडेंट है वो उसी को आएगा ना, चाहे वो आप हो या उनकी माता जी हो। तो यही बातें हैं, बचपन से प्रोग्रेस लाइन बनी हुई थी और इंडिपेंडेंसी तो बचपन से ही हमें दिख रही थी। अभी इनकी बाईसवें साल की आयु है और इनकी हथेली पर ऐसा कोई दिक्कत नहीं कि जॉब ना हो, जॉब के योग चल ही रहे हैं, बस मेहनत करो, क्योंकि मेहनत में थोड़ी सी दिक्कतें भी मुझे दिख रही हैं। सूर्य पर ये कुछ कटी कटी लाइंस जो है ना, इंसान को मेहनत नहीं करने देती, इंसान को कंसंट्रेट नहीं करने देती। तो मैंने इनसे कहा, इन्होंने मुझसे क्वेश्चन पूछा यूपीएससी के रिगार्डिंग, तो मैंने इनसे कहा देखो यूपीएससी तो बहुत बड़ी चीज़ आप पूछ रहे हो मेरे से, तो उसके लिए सिर्फ भाग्य के रहने से नहीं होता है, उसके लिए आपकी जो लक और लेबर, ये दो चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है। चांस तो सबको मिल जाता है, लेबर बहुत इंपॉर्टेंट है, तो ये होना बहुत ज़रूरी है। कहीं ना कहीं लक रहने के बाद भी आपको लेबर पागलों की तरह करना पड़ता है, फिर ही होता है वो नौकरी। सीधा सा लॉजिक है, कंपटीशंस बहुत हैं, और क्या इसकी गारंटी है कि आपके जो कम्पिटिट कंपिटेटर हैं, जो आपके साथ एग्ज़ाम दे रहे हैं, उन्होंने पढ़ाई नहीं की होगी या उनका भाग्य प्रबल नहीं होगा, इसकी कोई गारंटी नहीं है ना। इसलिए आपको मेहनत ज़्यादा करना पड़ता है। जब आप बोलोगे तो यहाँ पर ये चीज़ें मैंने क्यों कही, क्योंकि हथेली इतनी शानदार है ना कि बहुत से ऐसे लोग हैं जो गवर्नमेंट जॉब में, जिनसे मैं भी रूबरू हूँ, बिना किसी मेहनत के उन्होंने नौकरी पा ली और कोई टेंशन नहीं, ज़िंदगी काट ली। तो वही बात है ना, लिखवा के आए थे वो भी आप भी लिखवा के आए हो, तो सरकारी क्षेत्र से धन लाभ तो होगा ही होगा, ये तो कन्फर्म है। चाहे नौकरी करो या सरकारी कॉन्ट्रैक्टर बनो, जो आपको करना है वो आप करो। लेकिन यूपीएससी के लिए ना मेहनत करना पड़ेगा ज़्यादा। हथेली शानदार है, मेहनत करेंगे तो चांसेस हैं, लेकिन मेहनत ज़्यादा करना पड़ेगा, अपने सारे शौक ऐशो आराम को भूल के। तो ये इनके कुछ क्वेश्चंस का मैंने आंसर किया। अभी जो है ना मैं बताता हूँ कुछ चीज़ों को और अब इनके हथेली पर क्या और अच्छी बातें हैं और क्या बुरी बातें हैं, उसको भी, भी प्रकाश डालूंगा मैं। तो एक काम करता हूँ, इनके कुछ क्वेश्चंस हैं जैसे प्रॉपर्टी के रिगार्डिंग, लग्जरी के रिगार्डिंग, लाइफ में उन्नति के रिगार्डिंग, मैरिज के रिगार्डिंग। तो देखो मैरिज के रिगार्डिंग आपके क्वेश्चन है वो तो अभी आप सोचो भी मत, वो आपका है अभी लेट है, पच्चीस छब्बीस में होगा। और दूसरी चीज़ क्या है ना, आपकी बृहस्पति और आपकी शुक्र, तो वाइफ आपकी जो होगी ना वो कमाऊ होगी आपसे ज़्यादा, बहुत चांसेस है कि वो आपके समतुल्य आपसे ज़्यादा हो या आपसे ज़्यादा कि वो ताकत रखने वाली हो घर के मामले में। तो इस चीज़ के मैं परिचय करा रहा हूँ, तो ये चीज़ें मुझे सही साबित हो रही हैं। दूसरी शादी के बाद की ज़िंदगी आपकी अच्छी है, नो डाउट, दोनों ही घर अच्छे अच्छे पोर्शन पर हैं। तो बृहस्पति जब आपकी अच्छी रहती है तो काफ़ी समझदार इंसान है, इसमें तो कोई डाउट ही नहीं है। फिर देखिए इनके हथेली पर कुछ प्रॉपर्टी के रिगार्डिंग क्वेश्चंस था, तो देखिए वो तो आप बनाओगे, एक से ज़्यादा ही बनाओगे। हथेली पे बहुत ही ऐसी चीज़ें मौजूद है जिससे व्यक्ति प्रॉपर्टी बनाते ही बनाते हैं, एक से ज़्यादा ही बनाते हैं।
और फिर कंटिन्यू आपकी प्रोग्रेस लाइन बनी हुई है आपके जीवन पर, हर साल, दो साल, तीन साल पे प्रोग्रेस लाइन मुझे ज़रूर मौजूद हो रही है। और कुछ राहु लाइन है तो जीवन रेखा पाता हूँ एग्जैक्टली उसका एज बता देता हूँ। इस केस में इंसान तरक्की करते ही करते हैं, इसमें कोई डाउट नहीं है, तो तरक्की के रिगार्डिंग सोचने की आवश्यकता भी नहीं है। भाग्य रेखा आपकी काफ़ी प्रबल है, तो जब भाग्य प्रबल हो, प्रोग्रेस लाइन बनी हो, तो फिर क्यों सोच रहे हो, क्या सोच रहे हो, बस अपने काम को ईमानदारी से करें आप। तो ये कुछ क्वेश्चंस थे इनके, अभी मैं इनके तरीका जनरल एनालिसिस करूंगा, वहां से चीज़ों करूंगा स्पष्ट रूप से क्लियर। तो सर्वप्रथम देखूंगा इनके ग्रहों में कितनी स्ट्रेंथ है। तो सारे ग्रहों में मूलतः स्ट्रेंथ है इनके हाथ के स्ट्रेंथ के हिसाब से, चूंकि हाथ भी तो पतली है तो हाथ ग्रहों थोड़े बहुत मोटे हो जाएंगे। जैसे ही आपकी हाथ रहेगी उस हिसाब से आपके ग्रहों का स्ट्रेंथ भी होता है। तो ग्रह अच्छे खासे कंडीशन में है। 65% राज्यों का फल आ रहा है, जो कि बहुत इंसान का जीवन ऐसे मस्ती में जाता है। शुक्र भी प्रधान है, आपकी चंद्रमा भी अच्छे, ये मोल नहीं है, ये कुछ दाग वाग होगा, पिछले पिक में मैंने देखा था कोई मोल नहीं मुझे दिख रहा था। तो शुक्र भी प्रधान है, बाकी सारे ग्रहों में इनके स्ट्रेंथ है, इसमें कोई संदेह वाली बात नहीं है। तो साठ पैंसठ परसेंट राज्यों का फल आ गया। अब बात करता हूं मैं इनकी थंब कैसी है। स्ट्रांग स्ट्रांग स्ट्रांग, अंदर से थोड़े से कमज़ोर हो, कुछ बातें, बहुत सी बातें आपके दिमाग में चलेंगे जो आपको कहीं ना कहीं घबराहट भी दर्शा रही है हमें। लेकिन फिर आपकी जो युवा आकृति है वो ज़बरदस्त है, इंसान को सपोर्ट मिल जाएगा। इच्छा शक्ति वैसे प्रबल है और डिज़ायर्स के बहुत लाइन बने हुए, तो इंसान को बहुत कुछ करना है, लाइफ को सेट करने के साथ साथ बहुत कुछ करना है। क्योंकि सेकेंड फेलेंज का जो पोर्शन है वो थोड़ा सॉर्टेड है, इसमें इंसान को शारीरिक श्रम भी करना पड़ता है, तो उसमें कोई बुराई नहीं है, आप क्यों नहीं करेंगे, ज़रूर करेंगे। स्ट्रांग व्यक्तित्व है, थंब वैसे काफ़ी स्ट्रांग है, नो डाउट। समझदारी की लूप काफ़ी अच्छी बन रही है, तो इस एज से आप इतने समझदार हैं, आगे और भी होंगे, तो समझदारी में किसी प्रकार का मैं संदेह नहीं देख पा रहा हूँ, बहुत समझदार व्यक्ति हैं आप। फिंगर के बीच में मुझे गैप प्रतीत हो रहा है, व्यक्ति एक्सेस खर्च खर्चीले होते हैं, खर्च में तो कोई डाउट ही नहीं है, इंसान बहुत ज़्यादा खर्च करता है, बहुत खर्चीले होते हैं। फिर देखिए खड़ी लाइन हथेली पर मौजूद और कुछ इंट्रोवर्ट के लाइन्स भी, तो व्यक्ति ज़्यादा घुल मिल नहीं करेंगे किसी से, करेंगे तो उससे बहुत क्लोज हो जाएंगे। और थोड़ा रूडनेस भी आ सकता है जब आप गुस्सा होंगे, तो गुस्सा मत किया करो, गुस्सा मत किया करो। और फिर देखिए इनकी खड़ी लाइन हथेली पे मौजूद है, इस केस में क्या होता है ना, इंसान बहुत अच्छे होते हैं दिल से, मैं तो कोई कहीं किसी के प्रति कोई गलत भावना नहीं, लेकिन हाँ गुस्सा ही ज़्यादा है तो उस पर थोड़ा कंट्रोल रखने की आपको आवश्यकता है, क्योंकि मैं आपकी ज़िंदगी को ही देख रहा हूँ। फिर देखिए इनकी बृहस्पति की फिंगर छोटी, सन फिंगर बड़ी हिम्मती है, कैलकुलेटिव तरीके से जीवन को जिएंगे। बुध फिंगर हल्की छोटी जारी लापरवाही रहेगी और, और कहीं ना कहीं कभी ऐसा भी होगा कि आप अपनी बातों को दूसरे के समक्ष रख नहीं पाएंगे। बोलना क्या, बोल दिए क्या, करना क्या, कर दिए क्या, मतलब डिसीजन मेकिंग में प्रॉब्लम, तो उस पर थोड़ा वर्क करने की आवश्यकता है आपको। और निर्णय सोच समझ के लिए माता पिता के मर्जी से ही लें। तो ये तो हो गई इनके फिंगर के विषय में कुछ बातें। अब बात करता हूँ इनके ग्रहों की तरफ। तो बृहस्पति अच्छी कंडीशन में है, ये बृहस्पति स्ट्रांग है नो डाउट, तो ऐसे इंसान को दिक्कत नहीं होता, अपने कार्य क्षेत्र को बढ़ा पाते हैं। और बृहस्पति इनको कहीं ना कहीं उच्च मान सम्मान भी जीवन पर दिला रहा है। और सरकारी नौकरी हेतु या सरकारी क्षेत्र से धन लाभ हेतु या आपकी इच्छा पूर्ति हेतु आपको सफलता जरूर मिलती है ऐसे बृहस्पति की बात। तो स्ट्रांग बृहस्पति, और बृहस्पति अच्छा है तो फिर लॉजिकल है और आपकी ब्रॉड माइंडेड है, इसमें कोई संदेह वाली बात नहीं है।
कुछ लाइंस मुझे यहाँ पर दिख रही हैं ऐसे बनते हुए। इस केस में क्या होता है, इंसान सेवा भाभी होता है, परोपकार के कार्य करने में इंटरेस्ट होता है, लोगों का मदद करना, किसी के लिए कुछ कर दो, तो ये चीज़ें करो, ये चीज़ें तो अच्छी भी होती है, ये चीज़ें आपके हथेली पर डेवलप्ड भी हैं। दबाव है, व्यक्ति काफ़ी मेहनती, मेहनत का फल भी मिल जाएगा फिफ्टी परसेंट के राउंड, जो कि बहुत ज़्यादा है। और इनकी जो फेट लाइन जीवन के लास्ट तक बनी हुई है, तो कहीं ना कहीं फॉरेन ट्रैवल या विदेशी धरती से धन लाभ की तरफ भी इशारा कर रही है। इनका क्वेश्चन भी था कि विदेशी धरती में कभी जाऊंगा, यात्रा करूंगा, धन लाभ होगा, होगा, होगा। बहुत अच्छे योग आपके हथेली पर बने हुए हैं, तो होने के बहुत ही अच्छे चांसेस हैं। डिस्टर्ब शुक्र वाले दिख गया मुझे आपके हथेली पर, तो अपने ऊपर पेशेंस रखना, कंट्रोल करना, चीज़ें विपरीत हो जाएंगी लाइफ पर। पच्चीसवें वर्ष की आयु तक अपने आप को संभालने की आवश्यकता है, नहीं तो बहुत दिक्कत होगा। संभालो, और किस चीज़ में संभालो, रिलेशनशिप्स में प्रॉब्लम, इंसान हर्ट होते हैं, इंसान को प्रॉब्लम आती है, पारिवारिक टेंशन कुछ चलती हैं, तो इस पीरियड में बाकी पारिवारिक हो ऐसा कुछ तो मैं नहीं देख रहा, लेकिन इस पीरियड में अपने ऊपर नियंत्रण रखना बहुत ज़रूरी है आपको। फेट लाइन बनी हुई तो जीवन का लास्ट तक दिक्कतें नहीं होंगी। मूड स्विंग की प्रॉब्लम भी इंडिकेट करती है हल्की हल्की डिस्टर्ब आपकी हथेली पर शुक्र वाले जो मौजूद है, इस केस में ये चीज़ें भी होती हैं जीवन पर। फिर देखिए इनके लाइन ऑफ एजुकेशन बड़ी ज़बरदस्त है, तो बेसिक नॉलेज बहुत अच्छी होगी, हमारी बातों का बहुत ही अच्छे तरीके से समझ भी पाओगे। बस जो समझाने का कोशिश कर रहा हूँ ना, उसको समझने का आप कोशिश करें, आप बहुत ही अच्छे तरीके से समझ पाएंगे। और सूर्य रेखा ज़बरदस्त और बन रही है आपकी बेहतरीन सूर्य रेखा, ये मामूली सूर्य रेखा तो है ही नहीं। इंसान को उच्च स्तरीय वैल्यू मान सम्मान जीवन पे मिलता है, इसमें कोई संदेह नहीं है। बस प्रयास करें उस मान सम्मान पाने के लायक भी बने आप। तो सूर्य रेखा बड़ी ज़बरदस्त, और ये खड़ी देखो एक और सूर्य रेखा आपकी डेवलप कर रही है। यहाँ से हल्का पैतृक संपत्ति का साथ भी मुझे मिल रहा है, दिखते हुए मिल रहा है कि यहाँ सूर्य रेखा से चल रही है कहीं ना कहीं, तो वो चीज़ें रहेंगी, अच्छी संपत्ति होगी, अच्छे घर से होंगे। बाकी कुछ ये जो डिस्ट्रैक्शंस के लाइन है ना, इंसान को काफ़ी डिस्ट्रैक्ट करते हैं, इंसान सोच नहीं सकता, लॉजिकल नहीं हो पाता, कभी कभार कंसंट्रेशन में प्रॉब्लम आ जाती है। तो इन सब प्रॉब्लम के लिए मैं आपको उपाय दूंगा, निश्चिंत रहे, वो उपाय करना आपके जीवन पर चीज़ें बदल जाएंगी। तो ये तो होगी सूर्य रेखा के विषय में कुछ बातें। बाकी सूर्य रेखा बहुत प्रबल है और शन भी आपका स्ट्रांग है और आपका मरकरी भी स्ट्रांग है, तो इस दोनों ही केस में इंसान को बुद्धि बहुत अच्छी होती है, इंसान की बुद्धि विवेक से कार्य करने वाले होते हैं। और दिमाग तो इतना कुराफाती, इतना तेज कि कहीं से पैसे निकाल के ले आओ, कहीं से निकाल के ले आओ, मतलब दिमाग में कोई संदेह नहीं है, आपकी माइंड बहुत तेज तर्राक है। ज़बरदस्त मंगल हथेली पे मौजूद, दोनों ही मंगल, तो ओवर पराक्रमी, लॉजिकल, स्वस्थ रहेंगे और बहुत ही अच्छी पर्सनैलिटी के मतलब भोगने वाले आप होते हैं, बहुत ही अच्छी पर्सनैलिटी को। मतलब ये लोग बहुत सुंदर प्रतीत भी होते हैं, एनर्जेटिक भी रहते हैं और स्पोर्ट्स पर्सनैलिटी होती है इन लोगों की। दौड़ने वौड़ने सब में एनर्जी की कोई कमी नहीं होती। और मंगल अच्छा है तो फिर क्या सोचना है, हेल्थ की प्रॉब्लम नहीं होगी। अब वैसा ही लापरवाही आप कर लो तो वो तो आपकी मर्जी है, आपकी मानसिकता है, आपका ज़िंदगी है, लेकिन लापरवाही मत करना। मंगल आपकी काफ़ी अच्छी, आपको काफ़ी बेनिफिट देगी एनर्जी के रिगार्डिंग।
और फिर देखिए इनके हथेली पर चंद्रमा, ज़बरदस्त चंद्रमा मौजूद हथेली पर। तो व्यक्ति बहुत शानदार, मानसिकता बहुत अच्छी रहती है, माइंड रेखा भी आपकी गई हुई है और विदेशी धरती से धन लाभ के योग या फिर यात्रा के योग भी हथेली पर प्रॉपरली मौजूद है। तो व्यक्ति को विदेशी धरती से धन लाभ अवश्य होता है और चंद्रमा अच्छा है तो इंसान बहुत लॉजिकल है। चंद्रमा अच्छा है तो शांति बना के रखेंगे, लोग से अच्छा सम्मानजनक सम्मानजनक आपको लोग दृष्टिकोण से देखेंगे, क्योंकि आपकी वैसा नेचर है कि आपको लोग सम्मान दे, क्योंकि आप लोगों के विषय में अच्छा ही सोचते हैं। और चंद्रमा आपका काफ़ी बली काफ़ी बली हथेली पे मौजूद। तो ये तो हो गई चंद्र के विषय में कुछ बातें। अब बात करता हूँ मैं इनके हथेली पर केतु पर्वत पर फिश, तो स्ट्रांग फिश, स्ट्रांग फिश। तो व्यक्ति को आकस्मिक धन लाभ होता है लाइफ पर, इसमें तो कोई संदेह नहीं है, कोई संदेह नहीं है। पैसे तो जीवन पे आते ही आते हैं, तो कंफर्म वाली बात है। और शुक्र इनका बहुत बेहतरीन, तो वाइफ की तरफ से भी धन लाभ, पारिवारिक दृष्टिकोण से भी चीज़ें अच्छी नजर आ रही हैं और जीवन भर सोचने की आवश्यकता नहीं है। हाँ, फिर ये कुछ लाइंस जो मोटे मोटे हैं ना, ये थोड़ा प्रारंभिक समय में दिक्कत इंडिकेट करते हैं। रिलेशनशिप्स के मामले में कुछ दबाव देते हैं, हार्ट का मतलब हो सकता है कोई बीमारी के सेंस में नहीं है, ये सेंस होती है कि इंसान किसी लफड़े में पड़ता है और उसको दुख होता है बहुत ज़्यादा। तो ये मत करना, शुक्र ऐसे काफ़ी प्रबल है आपका, इंसान बहुत ज़्यादा अच्छी पर्सनैलिटी के होते हैं, इन लोगों को मॉडलिंग, डांसिंग, सिंगिंग में भी काफ़ी इंटरेस्ट होता है। और शुक्र तो आपका ज़बरदस्त है, तो लाइफ टाइम सोचने का आपको आवश्यकता नहीं है। आपकी हथेली पर लग्जरी के लाइन्स भी बहुत बखूबी इंडिकेट कर रहे हैं और मंगल भी ओवर पराक्रमी बता रही है हमें, ओवर डेवलप्ड मंगल, व्यक्ति एकदम योद्धा के समान होता है, एकदम योद्धा के समान। और यहाँ से मंगल रेखा भी कुछ हल्की हल्की प्रतीत हो रही है, अभी तो उम्र ही क्या आगे बढ़ेगी भी, इस उम्र में इतनी विजिबल लाइन्स है, ये बहुत बड़ी बात है। और इनकी देखो तो जीवन रेखा 75 ईयर प्लस की आयु को दर्शा रही है, आयु में कोई संदेह नहीं है। और कंटिन्यू आपकी प्रोग्रेस लाइन हथेली पे मौजूद है, कंटिन्यू कंटिन्यू। तो व्यक्ति को तरक्की होती है और इतनी कोई बहुत स्ट्रांग राहु लाइन भी हथेली पर है ही नहीं, मुझे तो फील नहीं हो रहा, हल्की हल्की सी कुछ है तो इसका मैं उपाय आपको दे दूंगा। छत्तीसवें वर्ष से स्टार्ट है, बयालीस में फिर मान के चल लो आप छियालीसवें वर्ष की आयु तक है, उसके बाद से कोई दिक्कत नहीं है। कंटिन्यू आपकी बाईस वर्ष से प्रगति, इवन तो चौदह वर्ष से ही प्रगति थी तो घर में उन्नति हुई होगी चौदह वर्ष के बाद। बाईस वर्ष से आपकी प्रोग्रेस लाइन बनी हुई है, बस आपको करना यही है कि मेहनत करना है जड़ तक, कोई कहीं कमी नहीं होनी चाहिए इसमें। जितना दम है लगा दो आप, जितना दम है लगा दो, होगा क्यों नहीं। और जीवन के लास्ट पीरियड में कुछ आपके ट्रायंगल्स नुमा आकृति का फॉर्मेशन भी, तो व्यक्ति कुछ प्रॉपर्टी वगैरह बना पाते, ये सब तो बनेगा ही बनेगा आपका, ये तो बात की बात है। पहले आप मेहनत करो अपना बहुत ज़्यादा। माइंड रेखा अच्छी है, कुछ दो लाइन्स दिख रहे हैं, कुछ दबाव मुझे दिख रहा है आपका, इंडिपेंडेंट काफ़ी ज़्यादा है सोच से आप, तो फिर भी कुछ दबाव ना रखें, फालतू की बातें दिमाग में ना चलाएं आप, क्योंकि मूड स्विंग की प्रॉब्लम में बहुत सी बातें दिमाग में चलती रहेंगी, ये कर लूँ वो कर लूँ, यहाँ चला जाऊँ वहाँ चला जाऊँ, तो ये मत करना। उच्च अधिकारी बनने के योग है हथेली पर, बस प्रयास करो ज़्यादा।
तो माइंड रेखा भी काफ़ी अच्छी, एक बेहतरीन दबाव मुझे आपकी बत्तीस से लेकर छत्तीस के बीच में दिख रहा है। उपाय दे दूंगा मैं, चीज़ें खत्म हो जाएंगी। और आपकी हार्ट लाइन काफ़ी इमोशनल नेचर बता रही है, जल्दी किसी अटैच्ड होते नहीं, होते तो फिर इसको कभी भूल नहीं पाते। हार्ट लाइन काफ़ी अच्छी है, आपके जुपिटर तक गई है, विष्णु योग का फॉर्मेशन है, तो व्यक्ति कहीं ना कहीं धार्मिक आस्था रखने वाला होता है। और बैलेंसिंग डिस्टेंस अच्छी है तो इंसान दिल दिमाग से काफ़ी तंदुरुस्त। तो हमारी बातें आपको वर्ड बाय वर्ड समझ में आनी चाहिए, वो आपको आ भी रही होगी। तो दिल दिमाग काफ़ी अच्छा है, लेकिन बत्तीस से पैंतीस के बीच में कुछ दबाव है तो उपाय दे दिया जाएगा। बचपन से ही फेट लाइन सुई की सुई की तरफ पतली मौजूद और जीवन के लास्ट तक सैटर्न तक गई है। उच्चतम भाग्य रेखा तले पर मौजूद। ऐसे लोगों को तो सोचने की आवश्यकता ही नहीं अपने लाइफ को लेके। जबरदस्त भाग्य लेके आए आप। और जबरदस्त सूर्य रेखा तो जॉब के भी योग्य, बुद्ध रेखा भी क्या कमाल की। मनी ट्रायंगल भी बनी है, ग्रेटर ट्रायंगल भी बनी है, मतलब खतरनाक। तो इंसान को पैसे आते ही आते हैं। अभी आप बोलो गुरुजी मुझे आ आना है तो अभी क्या करोड़पति बन जाओगे? नहीं ना, समय लगता है। आपके माता पिता को इससे बेनिफिट हो रहा होगा, आपके जन्म के बाद हुआ ही होगा। तो ये वाली बात थी। तो ये हथेली पर बहुत अच्छे इंडिकेशन मौजूद जो इंसान को तरक्की जरूर दिलाते हैं। बुद्ध रेखा की तो क्या ही बात करूं, बेहतरीन है। सूर्य रेखा भी बन रही है और बनेगी, और भाग्य रेखा तो जबरदस्त, कहीं कोई डिस्ट्रैक्शंस नहीं, जिंदगी मजे में निकल जाएगा आपका। तो ये था इनके तरीका पूर्णतः विश्लेषण। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया, लाइक कर दे, कमेंट कर दे, शेयर कर दे, सब्सक्राइब कर दे। अगर आप पर्सनल मेरे हस्त रेखा दिखा के सही जानकारी पाना चाहते हैं, हमारा watsap number डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, लेकर संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।